Hello and welcome my dear friend, this is me Kumar Pankaj और स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म cracknow पर। दोस्तों, हम लोग देख रहे हैं bihar COMPLETE GK series, जिसमें बिहार का इतिहास हम लोग देख रहे थे और प्राचीन इतिहास लगभग हम पूरा देख चुके हैं। लास्ट क्लास में हमने बिहार में पाल वंश को पढ़ा था और पाल वंश के आगे बिहार के इतिहास को अगर आप उठा के देखें तो आप देखेंगे दोस्तों कि बिहार में कुछ छोटे-छोटे और राजवंश रहे हैं जिन्होंने शासन किया और वहां से क्वेश्चन आता है। जैसे आप कर्नाट वंश देखें या फिर आप कर्नाट वंश के अतिरिक्त आप बिहार में देखेंगे छोटे-छोटे और जैसे सेन वंश है, वहां से कभी-कभार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, उत्तर गुप्त से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो छोटे-छोटे सेगमेंट्स हैं जिनको हम आज की क्लास में कवर करने का प्रयास करेंगे, जहां से क्वेश्चन आता है उतना। तो चलिए स्वागत करता हूं आपका हमारे प्लेटफॉर्म पर और एक निवेदन कि चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि हमारा cracknow बड़ा बन पाए, बड़ा परिवार बन पाए, ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ पाए। तो जितने भी लोगों को आप जानते हो जो बिहार के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, उनके साथ सेशन को शेयर कर दीजिए जरूर, ये बड़ी मेहरबानी आपकी रहेगी। और शुरू कर रहे हैं हम आज की ये क्लास दोस्तों। तो सबसे पहले हमें पढ़ना होता है मगध के उत्तर गुप्त राजवंश। क्या पढ़ना होता है? मगध के उत्तर गुप्त राजवंश। और जब हमने गुप्त वंश पढ़ा उसी के बाद का ये क्रम है। तो गुप्त वंश के पश्चात उत्तर गुप्त अथवा कहते हैं कि मगध में गुप्त वंश का जो है प्रादुर्भाव हुआ फिर से एक बार, जिसको उत्तर गुप्त के नाम से भी जाना जाता है। इन लोगों ने, उत्तर गुप्त राजवंश ने पाटलिपुत्र को राजधानी बनाकर शासन किया। अगर आपसे कभी पूछ ले कि उत्तर गुप्त जो थे इनकी राजधानी क्या थी, तो आपने बताना होगा कि इनकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। दूसरा यहां से क्वेश्चन क्या पूछता है, तो पूछेगा संस्थापक इस वंश का कौन था, तो कृष्णगुप्त जो है उत्तर गुप्त राजवंश का संस्थापक था। ये जो छोटे-छोटे राजवंश हैं इनमें ज्यादातर क्वेश्चन पूछता है संस्थापक से या फिर अन, अंतिम राजा से जिसकी हत्या करके किसी दूसरे राजवंश का जो है शुरुआत हुई हो या इनके समय आक्रमण हुआ हो, ऐसे क्वेश्चन इन वंशों से बनते हैं। तो उत्तर गुप्त राजवंश से आप ध्यान रखेंगे कृष्णगुप्त इस वंश का संस्थापक है और इसके बारे में जानकारी मिलती है अपसड़ अभिलेख से। कहां से? अपसड़ अभिलेख से इस बारे में जानकारी मिलती है। अब कभी अगर डिफिकल्ट क्वेश्चन बीपीएससी को बनाना हुआ तो हो सकता है कि आपसे पूछ ले कि जो उत्तर गुप्त राजवंश है इनका क्षेत्र क्या था, तो गया और भोजपुर जो जिले हैं उन जो है जिलों से इनका संबंध था।
उत्तर गुप्त राजवंश का, ठीक है, गया और भोजपुर। कृष्णगुप्त के पश्चात हर्षगुप्त इस वंश का शासक बना और हर्षगुप्त की बहन थी हर्षा गुप्ता, उनका विवाह हुआ था मौखरी शासक आदित्य वर्मन से। किससे? मौखरी शासक आदित्य वर्मन से। तो सिर्फ इतनी बात है जो आपको उत्तर गुप्त राजवंश में याद रखनी है। कृष्णगुप्त इस वंश के संस्थापक हैं, उनके उत्तराधिकारी हैं हर्षगुप्त, और हर्षगुप्त ने अपनी बहन हर्षा गुप्ता का विवाह किया था मौखरी शासक आदित्य वर्मन से। इनका क्षेत्र है गया और भोजपुर जिले वाला क्षेत्र, और इससे ज्यादा इससे कोई क्वेश्चन बनता नहीं है। इनके बारे में जानकारी मिलती है अपसड़ अभिलेख से। कहां से? अपसड़ अभिलेख से इनके बारे में जानकारी मिलती है, ये आपको ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिथिला के कर्नाट शासक, और ये इंपॉर्टेंट होता है बिहार के लिए। बहुत बार बीपीएससी ने यहां से क्वेश्चन पूछा है, तो ध्यान से देखेंगे मिथिला के कर्नाट शासक। दोस्तों अगर कर्नाट शासकों की हम बात करें तो कर्नाट जो वंश है इसकी स्थापना की थी नान्यदेव ने। किसने की थी? नान्यदेव। ये नाम आप याद रखेंगे, अति महत्वपूर्ण नाम है ये बिहार के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। कर्नाट वंश की हम बात कर रहे हैं। अगर हम इनका समयकाल देखें तो पाल वंशीय शासक रामपाल, जब पाल डायनेस्टी पे, यानी ये है हमारा प्यारा भारत, और आप देखेंगे कि इसके जो पूरब वाले क्षेत्र में या पाल वंश चल रहा था, हमने आपको पाल डायनेस्टी में पढ़ाया था। तो जब इस पाल डायनेस्टी में रामपाल का शासन चल रहा है, उसी समय बिहार का जो तिरहुत क्षेत्र है, जिसको आप मिथिला क्षेत्र भी कहते हो, यहां पर कर्नाट वंश का उद्भव हुआ। किसका? कर्नाट वंश का उद्भव। तिरहुत दरभंगा वाला क्षेत्र, ये जो आप देख रहे हैं यहां पर, है ना, ये मधुबनी, यहां पर कर्नाट वंश का जो है स्थापना हुई। कर्नाट वंश यहां पर था, नान्यदेव इसके संस्थापक थे। और ये जो गया भोजपुर वाला क्षेत्र है, यहां मैंने अभी आपको क्या बताया दोस्तों, तो उत्तर गुप्त मैंने यहां पर बताया आपको, ठीक है। इस तरीके से भी आप इसे समझते चलेंगे, बहुत इजी हो जाएगा मैप के थ्रू इस चीज को समझना। तो पूर्वी भारत पर चल रहा था पाल वंश का शासन और उनके शासक थे रामपाल। उस समय तिरहुत यानी मिथिला के क्षेत्र में कर्नाट वंश का उद्भव हुआ। नान्यदेव इस कर्नाट वंश के सबसे पहले शासक हुए जिन्होंने एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की। और इस बात का पता कहां से चलता है, तो सिमराव गांव से प्राप्त एक पाषाण लेख से, सिमरा गांव है, साथ ही साथ भगवानपुर है, ये कहां पड़ते हैं, तो दरभंगा डिस्ट्रिक्ट में वर्तमान समय में। वहां से प्राप्त अभिलेख से इसके बारे में जानकारी मिलती है। तो सिमरा गांव से जो मिलता है वो प्राप्त पाषाण लेख है, और भगवानपुर दरभंगा से तो मिलता है उसका नाम है मालदेव लेख। इनसे जानकारी मिलती है कि कर्नाट वंश की स्थापना की कर्नाट वंश के संस्थापक नान्यदेव ने, और उस समय शासन कर रहे हैं, ये जो समय है एक हजार सत्तानवे और एक हजार अट्ठानवे ईसा पूर्व का, ठीक है। इनकी राजधानी क्या है? तो सिमरावगढ़ इसकी राजधानी थी, यानी कर्नाट वंश की अगर राजधानी पूछेगा तो सिमरावगढ़ आपको बताना पड़ेगा प्यारे दोस्तों। क्या बताना पड़ेगा? सिमरावगढ़, ठीक है, ये भी ध्यान रखेंगे। नान्यदेव ने अपनी विजय के पश्चात एक उपाधि धारण की थी, इससे पूछ लेता है तो कर्नाट कुलभूषण की उपाधि धारण करने वाला अगर आपसे बिहार में कोई क्वेश्चन पूछ ले तो बताइएगा कर्नाट कुलभूषण की उपाधि धारण करने वाला कर्नाट वंश का शासक नान्यदेव था। बारहवीं शताब्दी में कर्नाट वंश और सेन वंश के बीच प्यारे दोस्तों युद्ध हो गया। अभी हम आगे पढ़ेंगे सेन वंश के बारे में भी। तो बारहवीं शताब्दी में, कब ये ग्यारहवीं शताब्दी के अंत में बिल्कुल आप देखोगे कि इसकी स्थापना हो रही है, और बारहवीं शताब्दी में कर्नाट शासकों के बीच और सेन वंश के बीच में युद्ध शुरू हो गया। और युद्ध किस लिए हुआ? तो मिथिला क्षेत्र के लिए ऑब्वियसली। और फिर कर्नाट वंश के बाद जो मिथिला क्षेत्र है इस पे सेन वंश का शासन हो गया, वो हम आगे देखेंगे। तो मिथिला क्षेत्र पर कर्नाट शासकों के बाद सेन वंश का शासन होता है, ये भी हमें पढ़ना होता है। और जब ये युद्ध हुआ किस किस में? कर्नाट वंश और सेन वंश में, इस समय यहां का शासक था नरसिंह देव। कौन था? नरसिंह देव। तो आपसे कई बार क्वेश्चन ये पूछेगा कि जब कर्नाट वंश और सेन वंश के बीच युद्ध हुआ तो शासक कौन था कर्नाट वंश का? तो वो था जो है नरसिंह देव। और नरसिंह देव जब शासन कर रहा था तो इनका अधिकार क्षेत्र था तिरहुत और दरभंगा क्षेत्रों में। और फिर इस संघर्ष के बाद जो संघर्ष हुआ है सेन वंश के साथ, इन्हीं संघर्षों के कारण नरसिंह देव ने तुर्क बख्तियार खिलजी का बिहार अभियान के समय नजराना पेश किया कि भाई आइए और जो है आपका स्वागत है। दोनों बाहें खोल के नरसिंह देव ने स्वागत किया बख्तियार खिलजी का। और बख्तियार खिलजी वही व्यक्ति है प्यारे दोस्तों जिसने ना केवल बिहार पर आक्रमण किया, अपितु इसने नालंदा बौद्ध विहार पर आक्रमण किया औदंतपुरी में, साथ ही साथ इसने पुस्तकालय के वहां पर अपने संरक्षण में ले लिया और बौद्ध विहारों को नष्ट करना भी इसने शुरू किया। ये आप देखेंगे आगे चल के। तो आते हैं अपने इसी कर्नाट शासक पर, अभी बख्तियार खिलजी को आगे देखेंगे। कर्नाट शासक दिल्ली सल्तनत के प्रतिनिधि को नजराना भेजते थे क्योंकि वो शासन कर रहे थे तो अपने ऊपर एक केंद्रीय सत्ता चाहिए होती है, संरक्षण चाहिए होता है। जैसे आप कभी घर से बाहर तैयारी करने निकलो या आप घर के बाहर कभी आते हो तो आप एक जो है लोकल गार्डियन अपना बना लेते हो, भैया कोई बना लोगे, कोई दीदी बना लोगे। जब आपको समस्या होगी तो तुरंत भैया को कॉल लगा दोगे, भैया ये समस्या हो गई है, तो भैया भी पूरा जो है एकदम आपके संरक्षक के तौर पर वहां पर उपस्थित होते हैं। दीदी भी खड़े हो जाती हैं, एकदम उनको लगने लगता है कि एकदम अपना ही जो है बच्चा है छोटा, पिता माता जिसकी भूमिका में वो आ सकते हैं, बड़े भाई छोट बड़ी बहन, उसकी भूमिका में आकर वो संरक्षण करते हैं। तो राजाओं के पास भैया दीदी तो हुआ नहीं करते थे, तो जो छोटे राजवंश होते थे वो बड़े राजवंशों को या तो नजराना देकर उनके साथ संधि समझौते करते थे, या फिर उनके साथ ऐसा कोई ट्रीटी या संधि अपनाते थे कि जब हमारे पास कोई आक्रमण होगा तो आप हमारी रक्षा करेंगे, अपनी सेना को लेके आएंगे और हमसे जो बन पड़ेगा आपके कर जो है चरण कमलों में लाके रख देंगे, हम आपके आभारी हैं, ऐसा करके जो है शासन सत्ता चलाई जाती थी। तो कर्नाट शासक जिनका बिहार में आधिपत्य था मिथिला और दरभंगा के क्षेत्र पर, जिसको तिरहुत कहा करते थे, ये भी नजराना देते थे दिल्ली सल्तनत के प्रतिनिधि को। फिर नजराना देने के क्रम में प्यारे बच्चे सत्ता बदली केंद्र में भी, यानी तुगलक आए, गयासुद्दीन तुगलक, और गयासुद्दीन तुगलक ने अपने विस्तार के क्रम में बंगाल अभियान कर दिया। और जब बंगाल अभियान इन्होंने किया 1324 से 25 ईस्वी के समय, उस समय कर्नाट वंश का शासक था नरसिंह देव। क्या नाम था? हरि सिंह देव, माफ कीजिएगा, नरसिंह देव पीछे था जब सेन वंश का युद्ध हो रहा है। ये ध्यान रखेंगे, इसमें ये कंफ्यूजन कई बार होता है कि हरिसिंह देव और नरसिंह देव दोनों का नाम सेम सा लगता है तो दिक्कत होती है। तो ध्यान रखेंगे नरसिंह देव तब है जब युद्ध हो रहा है इनका सेन वंश के साथ, सेन वंश को हम आगे देखेंगे। और हरि सिंह तब है जब गयासुद्दीन तुगलक आक्रमण कर रहा है, बंगाल अभियान कर रहा है। तो हरिसिंह देव इतने ज्यादा भयभीत हो गए इस अभियान से कि वो तिरहुत वाले रीजन को, क्षेत्र को छोड़कर नेपाल में पलायन कर गए और अपना जो राजवंश था उसको उन्होंने ज्यों का त्यों छोड़ दिया। यहां से क्वेश्चन इसलिए बनता है कि एक शासक जो काफी प्रतिष्ठित था, एक महान समाज सुधारक के तौर पर तिरहुत रीजन में जाना जाता था, वो एक गयासुद्दीन तुगलक के आक्रमण से इस कदर भयभीत हुआ कि अपना क्षेत्र छोड़कर भाग गया और पलायन कर गया नेपाल में। फिर ये नेपाल में इन्होंने जो है अपना जीवन यापन किया लंबे समय तक। बात वही आती है कि हरि सिंह देव को महान समाज सुधारक क्यों कहा जाता है? तो इनके समय पंजी प्रबंध का विकास हुआ था, यानी जो आप मैनेजमेंट वाली चीजें आगे आने वाले समय में आप देखोगे, प्रबंधन की जो व्यवस्था आप देखते हो अकबर के समय, आप शेरशाह के समय उसको भूमि की पैमाइश वाली चीजें देखोगे तो उसकी शुरुआत तिरहुत रीजन में पहले ही हो चुकी थी। प्र-, पंजी प्रबंध उसको कहा जाता था, मायने अलग थे लेकिन चीजें सिमिलर वही थी, तो इसलिए इनको समाज सुधारक प्रबंधन के स-, संदर्भ में भी कहा जाता है। और जो इन्होंने साहित्य और रचनाओं को या फिर रचनाकारों को आश्रय दिया, प्रश्रय दिया, उनके लिए भी इनको माना जाता है। फिर जब ये वहां पे, आ, चले गए, पलायन कर गए, तो एक व्यक्ति, एक कवि बिहार में बहुत संदर्भित है जिससे क्वेश्चन बनते हैं, विद्यापति। विद्यापति की रचना आप सब लोग जानते होंगे, कीर्ति लता, कीर्ति पताका। उनसे एक सीधा क्वेश्चन आता है और वहां आपसे पूछेगा कि प्रसिद्ध मैथिली कवि विद्यापति किसके संरक्षण में या किसके दरबार में रहते थे, तो ये आपको बताना होता है। तो ध्यान रखेंगे, दरभंगा नरेश कीर्ति सिंह और शिव सिंह, ये दो व्य-, जो है व्यक्ति हैं जो कर्नाट वंश से ही संबंधित हैं और किसके वंशज हैं, तो हरि सिंह देव जी के ही वंशज हैं जो नेपाल में पलायन कर गए थे गयासुद्दीन तुगलक के बंगाल अभियान से। उनके जब नई पीढ़ियां आई तो कीर्ति सिंह और शिव सिंह ये उन्हीं के दो उत्तराधिकारी हैं। इन्होंने विद्यापति को संरक्षण दिया था अपने दरबार में, और कीर्ति सिंह और शिव सिंह के दरबार में रहते हुए विद्यापति ने कीर्तिलता की रचना की और इसी रचना में उन्होंने एक संदर्भ दिया, जिस संदर्भ में उन्होंने कहा कि जब हरि सिंह देव शासन कर रहे थे उसी समय मिथिला में राजनीतिक अस्थिरता का माहौल जो है उत्पन्न हो गया था। तो आपसे दो तरीके के क्वेश्चन यहां से बनते हैं। एक तो पूछेगा कि वि-, अ, विद्यापति किसके दरबार में थे, तो आपने ध्यान रखना है वो नरेश कीर्ति सिंह और शिव सिंह के दरबार में थे, लेकिन उन्होंने जो राजनीतिक अस्थिरता की बात की है वो हरि सिंह देव के समय की की है, तो ये आपको पता होना चाहिए। कीर्ति लता में ये, ये रचना की है, तो ये भी आपने ध्यान रखना होता है, है ना। कीर्ति लता और कीर्ति पताका इनकी दो रचनाएं हैं, दोनों बहुत फेमस हैं, इसलिए इसमें भी कंफ्यूज नहीं होना है। कीर्ति लता में ये संदर्भ आता है। क्यों यहां पे राजनीतिक अस्थिरता की बात कही जा रही है, तो राजनीतिक अस्थिरता का संबंध वही है जैसे कर्नाट वंश की स्थापना नान्यदेव कर रहे हैं। एक अलग जब दिखेगा कि सा-, जो राजनीतिक शक्ति है वो कमजोर हो रही है, तो जो छोटे-छोटे सामंत होते हैं वो अपना एक स्वतंत्र राज्य स्थापित करते हुए आपको पूरे मध्यकालीन भारतीय इतिहास में दिखाई देंगे। ठीक वैसे ही नान्यदेव ने भी अपना एक अलग कर्नाट वंश की स्थापना की। तो बिहार के इस समय भी जब हम बात कर रहे हैं तो यहां भी पृथक जो क्षेत्र में एक स-, संगठित राजनीतिक इकाइयां थी, ये राजनीतिक अस्थिरता को जब जाने लगी तो यहां पर एक अलग अद्भुत चीज दिखाई दी और वो थी प्रशासनिक एकता। एक प्रशासनिक नियंत्रण इन पर स्थापित हुआ, क्योंकि जब राजनीतिक अस्थिरता होगी तो कोई एक मजबूत एक केंद्रीय शक्ति आएगी और सबको अपने में मिला लेगी। ये हमने पहले भी देखा है, मौर्यन एम्पायर में हम जब पढ़ रहे थे तो वहां पर भी जितनी राजनीतिक शक्तियां इधर उधर पड़ी हुई थी उनको सबको मिलाने का काम किया चंद्रगुप्त मौर्य ने, फिर उसके बाद बिंदुसार ने और फिर अशोक ने। वैसे ही हमने गुप्ता डायनेस्टी में पढ़ा कि गुप्त वंश में श्रीगुप्त और घटोत्कच के बाद जब चंद्रगुप्त प्रथम आते हैं तो वो सबको एक केंद्रीकृत व्यवस्था के तरीके से लाने का प्रयास करते हैं। फिर समुद्रगुप्त उस काम को आगे बढ़ाते हैं और फिर चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य इस काम को अंजाम देते हैं। तो ठीक वैसे ही मध्यकालीन बिहार के इतिहास में एक विशेषता ये देखने को मिलती है कि यहां पर जितनी भी पृथक क्षेत्र थे वो सब एक संगठित केंद्रीय इकाई के तौर पर जुड़ने लगे। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर वही चीज आती है कि बारहवीं शताब्दी में बख्तियार खिलजी को आक्रमण जब वो करता है और जो है कर्नाट वंश जो उनको नजराना देता था तो उनको भी इस चीज से नुकसान हुआ और साथ ही साथ बिहार की जो एक संस्कृति थी, एक कल्चर था और बिहार की जो प्रतिष्ठान थे जिनसे बिहार जाना जाता था उनको बहुत नुकसान हुआ। और बख्तियार खिलजी के बिहार अभियान के समय जो बिहार के शासक थे नरसिंह देव, उन्होंने नजराना पेश करके इनको संतुष्ट करने का प्रयास किया है। ये हमेशा ध्यान रखेंगे कि बिहार पर जब बख्तियार खिलजी का आक्रमण हो रहा है तब भी कर्नाट वंश क्या कर रहा है, कर्नाट वंश नजराना दे रहा है, कह रहा है हमें छोड़ दो माई बाप। ठीक वैसे ही गयासुद्दीन तुगलक जब आक्रमण कर रहा है तो नजराना देने की कोशिश की, लेकिन जो उसकी आने वाली पीढ़ी रही वो इस कदर इनसे जो है भयभीत हुए कि वो वहां से छोड़ के चले गए, नहीं तो कर्नाट वंश का शासन बहुत लंबे समय रहा। यहां से क्वेश्चन क्या बनता है, बख्तियार खिलजी के आक्रमण से बिहार में दो क्वेश्चन आपको बनेंगे। एक तो बख्तियार खिलजी के आक्रमण का समय आपसे बार बार पूछेगा कि किस समय बख्तियार खिलजी ने बिहार पर आक्रमण किया। दूसरा पूछता है उसने क्या क्या काम किए। तो ओदंतपुरी नामक एक बौद्ध विहार था, उस पर आक्रमण किया और उसको नष्ट कर दिया पूरी तरीके से। इससे क्वेश्चन बनता है, इसको ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है बिहार के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा काम किया, ओदंतपुरी में जो पुस्तकालय था उसको अपने संरक्षण में ले लिया इसने। ना केवल ओदंतपुरी के बिहार और पुस्तकालय के संदर्भ में इन्होंने ये काम किया, अपितु विक्रमशिला और नालंदा विश्वविद्यालय को भी इसने अपने अधिकार में लिया है और इसके बारे में जो जानकारी मिलती है वो पुस्तकालय की प्राप्त सूचना के आधार पर ही मिलती है। तो ये ध्यान रखेंगे, बख्तियार खिलजी जो है ओदंतपुरी विश्वविद्यालय, ओदंतपुरी जो बौद्ध विहार है उस पे भी, और नालंदा विश्वविद्यालय जिसको बाद में नालंदा महाविहार के नाम से आप जानते हैं कि इसमें जब जावा इंडोनेशिया का जो राजा है वो जब यहाँ पे महाविहार, महाविहार बोले तो छात्रावास का निर्माण करवाता है, तो ये कालांतर में जो नालंदा विश्वविद्यालय था नालंदा महाविहार के नाम से जाने जाने लगा। इसको भी उसने अपने अधिकार में लिया और यहाँ पर भी जो है उसने क्षतिग्रस्त करने का पूरा प्रयास किया। ठीक वैसे ही विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो धर्मपाल ने निर्माण करवाया था उस पे भी इन्होंने अधिकार किया। बख्तियार खिलजी के संदर्भ में एक क्वेश्चन बनता है, इसने एक नगर की स्थापना की थी जिसका नाम था बख्तियारपुर। क्या नाम था? बख्तियारपुर। तो ये ध्यान रखेंगे, बख्तियारपुर नामक नगर की बख्तियार खिलजी ने स्थापना की। अच्छा, ये चीज तो मैं आपको पहले बता चुका हूं कि बिहार को बिहार क्यों कहा जाता है। तो बिहार था इसका पहले नाम, क्योंकि यहाँ पे बौद्ध विहार, बिहार मैंने बताया है जहां पर जो बौद्ध भिक्षुक हैं वो रहते थे, निवास स्थान, ध्यान, योग, ये सब चीजें करते थे, उसको बिहार कहा जाता था। दूसरा होता था चैत्य, जो पूजा स्थल होते थे, और चैत्य जैन धर्म परंपरा में भी रहे हैं और बौद्ध धर्म परंपरा में भी। लेकिन जो विहार है ये आपको दिखाई देगा बौद्ध धर्म परंपरा में, और बौद्ध भिक्षुक के विहारों की अधिकता के कारण इस क्षेत्र का नाम बिहार पड़ा, जो कालांतर में बिहार हो गया। क्या हो गया? बिहार। तो इसलिए इस क्षेत्र को बिहार कहा जाता है। इसका नाम बिहार पड़ने का कारण ये मैं पहले आपको बता चुका हूं। अब तो हम बहुत आगे आ चुके हैं, जब हमने बिहार को पढ़ना शुरू किया था तभी इन सब चीजों पे चर्चा हम कर चुके थे। फिर बख्तियार खिलजी का क्या हुआ, इन्होंने यहाँ पर जो है अधिकार किया, शासन किया। फिर इनका एक सैनिक आया और उस सैनिक ने इसकी हत्या कर दी बख्तियार खिलजी की, और इसके शव को बिहार शरीफ के इमादपुर नामक स्थान पर दफन, दफना दिया। यहां से एक क्वेश्चन बनता है आपको कि जो बख्तियार खिलजी है इसकी आपको जो है दरगाह कहां मिलेगी, या इसका आपको ये कहां पर इसका जो अंतिम, जो है संस्कार किया गया या इसको कहां दफनाया गया, तो आपको इस जगह का नाम याद रखना होता है इमादपुर। ठीक है, याद रखेंगे। आप सब लोगों के लिए क्वेश्चन है यहाँ पे, आप लोग एंगेजमेंट नहीं दिखाते हो तो ये क्वेश्चन का आंसर सारे लोग करेंगे कि ये जो इमादपुर है ये बिहार के वर्तमान में किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ये मुझे आप लोग सारे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो जो आपका कर्नाट वंश है उससे इसी तरीके के क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि ये क्रैश कोर्स है तो हम यहाँ पे ज्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं। क्रैश कोर्स हम ये करा रहे हैं ताकि बिहार में वो सभी चीजें कम से कम समय में कवर की जा सके, जहां से maximum to maximum syllabus cover हो सके और मार्क्स भी हम गेन कर सकें। बट हम लोग फाउंडेशन बैच भी चलाते हैं, अगर आप डिटेल में पढ़ाई करना चाहते हैं बीपीएससी की या बिहार के किसी अन्य एग्जाम की, तो हमारे फाउंडेशन कोर्स से आप जुड़ सकते हैं, जिसके लिए आप इस नंबर पे टेक्स्ट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, ताकि आप हमारे प्रोग्राम्स का बेनिफिट ले पाएं। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही हमारे पास प्रोग्राम्स होते हैं, आप क्लास में ऑफलाइन भी पढ़ सकते हैं, ऐप भी है जिसपे आप ऑनलाइन कोर्सेज ले सकते हैं, टेस्ट सीरीज से लेके मेन प्रोग्राम तक, ठीक है। Foundation course, crash course, whatever you want, we have everything. तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे। चलिए आते हैं मुद्दे पे, सेन वंश। मैंने आपको बताया कि सेन वंश जो है दोस्तों ये चल रहा है उसी सम, उसके बाद जब आपने देखा कि कर्नाट वंश के समय जब नरसिंह देव शासक हैं, उसी समय सेन वंश के बीच में इनका युद्ध होता है मिथिला तिरहुत क्षेत्र पर अधिकार को लेकर। तो पालवंश के पतन के पश्चात, और मैंने आपको बताया था यह है हमारा प्यारा भारत, और भारत के पूर्वी क्षेत्र में पालवंश जो है शासन कर रहा था, है ना। मैंने आपको यहां पर त्रिपक्षीय संघर्ष की बात बताई थी, गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूटों के बीच में ये 200 वर्षों तक चला त्रिपक्षीय संघर्ष, है ना। उसमें 200 वर्षों के युद्ध के बाद गुर्जर प्रतिहारों ने अंतिम रूप से विजय प्राप्त की। पालवंश, उसी पालवंश की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो उसी पालवंश के जब पतन हो जाता है, इनका अंत हो जाता है, तो सामंत सेन के नेतृत्व में सेन वंश की स्थापना होती है। तो आपको याद रखना है क्या नाम है, सामंत सेन, है ना, ये ध्यान रखेंगे। ये है स्थापक सेन वंश का। इसके फिर फिर अन्य शासक भी आते हैं, विजय सेन है, वल्लाल सेन है, लक्ष्मण सेन एक बहुत फेमस व्यक्तित्व है सेन डायनेस्टी से, जो बहुत जो है संरक्षण देता है और कला का जो एक, आप बिहार में एक अलग से क्वेश्चन भी देखते हो, पाल डायनेस्टी से क्वेश्चन आता है, पा, पाल कला से। ये मेंस में आपको बहुत दिखेगा। जितना इंपॉर्टेंस बिहार में मौर्यन आर्ट की है, मधुबनी पेंटिंग की है, उसी के सिमिलर आप पाल आर्ट को भी देखोगे। और पालवंश बिहार में संस्कृति और वहां का जो कल्चर है उसको संरक्षण में, वहां के आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए बहुत महत्वपूर्ण एक वंश रहा है। इसलिए अगर आपको गुप्त के बाद के वंशों में क्वेश्चन बनता है तो दो डायनेस्टी बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, एक कर्नाट जिसमें नान्यदेव हैं, क्योंकि दरभंगा तिरहुत का क्षेत्र और मिथिला में विद्यापति जैसे कवियों के लिए संरक्षण वो एक महत्वपूर्ण चीज है। और दूसरा ये सेन वंश जिन्होंने पाल वंश जिन्होंने पाल आर्ट के लिए जो है बहुत महत्वपूर्ण कार्य किया। तो बात आती है सेन वंश की, है ना। ये पाल कला मैंने यहां इसलिए बताया क्योंकि दो बार हम पाल के बारे में बात कर चुके हैं। तो पाल आर्ट मेंस में कल मेरे पास कोई आया भी था, वहां भी मैं डिस्कस कर रहा था, तो वो चीज याद आ गई। फिलहाल लक्ष्मण सेन पे वापस आते हैं और सेन वंश पे वापस आते हैं। तो पाल वंश के पतन के पश्चात सामंत सेन के नेतृत्व में सेन वंश की स्थापना हुई। इस वंश के प्रमुख शासकों में विजय सेन, वल्लल जो है वल्लाल सेन और लक्ष्मण सेन, ये आप याद रखेंगे। इन्होंने बिहार और बंगाल के क्षेत्र पर शासन किया। इस साम्राज्य का आप सबसे शक्तिशाली शासक अगर कोई देखोगे तो वो विजय सेन है। कौन है? विजय सेन। इससे सिर्फ आपको दो ही चीजें याद रखनी होती हैं, एक तो सेन वंश का संस्थापक और दूसरा ये विजय सेन। और इसको सबसे शक्तिशाली और सबसे महत्वपूर्ण इसलिए भी माना जाता है कि इसने जो कर्नाट वंश के संस्थापक थे नान्यदेव, उनको पराजित किया था। और सेन वंश और पाल जो है कर्नाट वंश में लगातार युद्ध भी हुए हैं, हमने एक युद्ध आगे भी देखा है। प्लस विजय सेन ने नान्यदेव को पराजित किया और दो पुस्तकों की रचना की, दान सागर और अद्भुत सागर। यहां से भी जो है आपको क्वेश्चन इससे पूछता है, आपको यहाँ पे रचना देता है बेसिकली, एक इधर दे देगा पुस्तकें, ये इस तरीके के क्वेश्चन हम टेस्ट सीरीज में बनाते हैं, और इधर दे देगा रचनाकार, इधर रचना लिख देगा या रचनाकार लिख देगा। चार रचनाएं होंगी, कीर्ति लता, विद्या, कीर्ति पताका, उनमें से एक यहां से रख देगा दान सागर। ऐसी चार रचनाएं रखेगा, चार लेखक रखेगा और आपसे कहेगा मिलान करिए। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। विजय सेन के बारे में ध्यान रखना है, ये शैव धर्म का अनुयायी है और ये एक नई परंपरा आप यहाँ पे देख रहे हो। हमने अभी तक देखा था बौद्ध या जैन धर्म के मतावलंबी हमने देखे बहुत लंबे समय तक। उसमें हमने एक बहुत बड़े एक अलग तरीके के व्यक्तित्व को पढ़ा जो खारवेल है, वो जैन मतावलंबी है। फिर हमने बीच में पढ़ा दो डायनेस्टी को, जो शुंग डायनेस्टी है और उसके बाद जो कण्व डायनेस्टी है। उन्होंने भी जैन और बौद्ध के उस समय के बीच में ब्राह्मण जो है वंश को और ब्राह्मण परंपरा को स्थान दिया, महत्व दिया। बहुत अधिक लेवल पे जो है शुंग डायनेस्टी में आप देखोगे उन्होंने तो बुद्धों का जो है पुष्यमित्र शुंग ने तो बौद्ध विहारों को नष्ट करना शुरू किया, बौद्ध धर्म को मानने वाले लोगों का शोषण किया, ऐसा तक उल्लेख मिलते हैं। हालांकि वो बौद्ध स्रोतों में ही मिलता है, कहीं और ऐसे जानकारी के स्रोत नहीं है, तो उस बात को तो नहीं माना जाता कि उन्होंने दमन किया बौद्धों का, लेकिन हाँ बौद्ध विहारों को नष्ट करवाया है पुष्यमित्र शुंग ने, ये बात बिल्कुल ठीक है, कई स्रोतों में उसके बारे में उल्लेख है। तो हमने देखा शुंग और कण्व डायनेस्टी ब्राह्मण परंपरा से संबंधित है। बाकी सारी परंपराएं हम देख रहे हैं, खारवेल को अगर छोड़ दें जो कलिंग का शासक है, हालांकि वो इस क्षेत्र से अलग भी है, वो एक जैन मतावलंबी है जो अलग से माना जाता है। यहां एक अद्भुत चीज आप देखेंगे, शैव धर्म का अनुयायी। इतने लंबी हमने डायनेस्टी के क्रम को पढ़ा, अगर बिहार की क्रोनोलॉजी को हम समझें और मैं बृहद्रथ वंश से शुरू करूं, मगध में अगर हम आए तो मगध में शुरुआत होती है हर्यक से शिशुनाग, फिर नंद, उसके बाद मौर्य, मौर्य के बाद फिर शुंग, फिर कण्व, है ना। कण्व के बाद फिर हमने गुप्ता पीरियड को देख लिया, गुप्ता पीरियड के बाद हम गुप्ता के बाद के वंशों को पढ़ रहे हैं, पाल उधर पढ़ चुके हैं, उसके बाद हमने कर्नाट पढ़ा और अब सेन वंश पढ़ रहे हैं। तो हजारों सालों की परंपरा को पढ़ने के बाद आप एक शैव देख रहे हो, इसलिए भी यहां से क्वेश्चन बनता है। और लक्ष्मण सेन इस वंश का अंतिम शासक है जो है सेन वंश का। तो सेन वंश में तीन नाम जो आपने याद रखने हैं, एक तो इनकी जिन जो स्थापना कर रहा है सामंत सेन, एक व्यक्ति जिसका नाम है विजय सेन जिसने नान्यदेव को हरा दिया है, कर्नाटक वंश के लिए नान्यदेव एक अद्भुत व्यक्तित्व रहे हैं और दान सागर और अद्भुत सागर की रचना कर रहा है। फिर एक नाम याद रखना है आपने, लक्ष्मण सेन जो इस वंश का अंतिम शासक है। और इसके दरबार में एक बहुत महान कवि रहते थे जयदेव। क्या नाम थे? जयदेव। इनकी रचना का क्या नाम है? गीत गोविंद, है ना। तो ये यहां से दो तरीके के क्वेश्चन बनते हैं कि जो जयदेव हैं वो किसके दरबार में रहते थे, तो आपने बताना पड़ेगा लक्ष्मण सेन के में। कई बार वो जो पुस्तक और रचनाकार वाला क्रम है वो यहां पे भी लागू होता है, आपसे दे देगा कि गीत गोविंद किसकी रचना है, तो आपने बताना पड़ेगा जयदेव की है, ठीक है। अब यहां पर एक और जो है नई चीज आती है, हमने देखा विजय सेन जो है वो शैव धर्म परंपरा को मानने वाला व्यक्ति है, लेकिन जो लक्ष्मण सेन है वो वैष्णव धर्म परंपरा को मानता है। तो एक सेन ऐसी डायनेस्टी है जिसमें शासक बदलता है तो परंपराएं बदल जाती हैं और उनका मत अलग-अलग जो है परंपराओं को जाता है। तो इसका तात्पर्य हम ये भी कह सकते हैं कि सेन वंश बौद्ध जैन को संरक्षण देने के साथ-साथ जो आपके अन्य परंपराएं हैं जैसे शैव धर्म और वैष्णव धर्म, आज तक बिहार में ऐसा क्वेश्चन बना नहीं है, डिफिकल्ट बनाना हुआ तो कह सकता है कौन सा वंश ऐसा है जिसने सभी धर्मों को संरक्षण दिया या उसमें रहने वाले जो शासक थे उन्होंने अलग-अलग समय पे अलग-अलग जो है धर्मों को संरक्षण, समान संरक्षण प्रदान किया, तो वो सेन डायनेस्टी हो जाती है। क्योंकि आप जैन और बौद्ध परंपरा तो चली रही है, उसके साथ साथ आप देखेंगे शैव को भी मानने वाला एक व्यक्ति है और एक वैष्णव परंपरा को भी यहाँ पे मान रहा है। लक्ष्मण सेन के समय में एक और घटना घटित होती है, मोहम्मद गौरी का वही सेनापति बख्तियार खिलजी, वो कई सारे जो अभियान कर रहा है, जो हमने देखा ना कि कर्नाट वंश के समय जो आ, हमले हो रहे हैं उस समय सेन वंश भी है, सेम पैरेलल। कई बार हमको लगता है कि ऐसा हम लोग जब कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लेवल स्तर पे नहीं होते तो हमें लगता है कि ये तो कर्नाट वंश में भी युद्ध हो रहा था, अब ये बख्तियार खिलजी इसके समय कहाँ आ गया, तो फिर हमें मैप पे जाना होता है। मैंने आपको बताया कि पूर्वी बंगाल के क्षेत्र में पाल डायनेस्टी का शासन है। पाल डायनेस्टी खत्म होने के बाद सेन वंश इस पे आ जाता है, ठीक है। इसी में ऊपर बिहार के तिरहुत क्षेत्र में चल रहा है, सेम पीरियड ऑफ टाइम में तिरहुत में चल रहा है आपका कर्नाट वंश। तो अगर कोई दिल्ली से यहां पर आक्रमण कर रहा है तो वो हम कर्नाट वंश के समय में भी उसको पढ़ेंगे और उसको हम पढ़ेंगे जब सेन वंश को पढ़ेंगे। तो इसीलिए हमने कर्नाट वंश में भी इसको पढ़ा आक्रमण को, और यहां भी पढ़ रहे हैं कि जब ये आक्रमण हो रहा है तो यहां पर लक्ष्मण सेन शासन कर रहा है सेन डायनेस्टी में, और मोहम्मद गौरी का जो सेनापति है बख्तियार खिलजी, जिन्हें बख्तियारपुर बसाया, वो जब यहां पे शासन करता है तो ये लक्ष्मण सेन को पराजित करता है और सेन डायनेस्टी को अपने अधीन कर लेता है। ये ध्यान रखना है। और यहीं से सेन डायनेस्टी खत्म हो जाती है। बात समझ में आई? देखो कई बार क्या होता है, कुछ लोगों को जब मैंने ये समझाया तो लगा होगा मास्टर हमको बिल्कुल ही गोलू समझ रहा है। प्यारे बच्चे, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिनको ये बात शायद पहली बार ही समझ में आई हो, क्योंकि हर तरीके के बच्चे होते हैं, सब किसी ने कोचिंग ली होती है, किसी ने नहीं भी ली होती है। तो आ, किसी को अगर मेरी इस बात से आहत हुआ हो कि आपने इतने बेसिक स्तर पे जाके क्यों बताया, तो वो अन्यथा ना ले। हम ये देख के पढ़ाते हैं कि हर स्तर के बच्चे को चीजें समझ में आ जाएं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक अंतिम वंश और है बिहार से संबंधित, जो है ममलूक वंश। बिहार से संबंधित एक वंश याद रखना है, ममलूक वंश। बिहार में बख्तियार खिलजी की मृत्यु हो गई, किसने मारा? इसके एक सैनिक ने 1206 में इसको मार दिया। और उसके पश्चात उत्तर भारत में आप देखेंगे गौरी का समय जा चुका है, ऐबक आ चुका है और गुलाम वंश की स्थापना हो चुकी है। तो जब केंद्र में यानी दिल्ली में कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की तो उसने बिहार पर अधिक ध्यान नहीं दिया। खिलजी तो यहां बैठा था, गौरी के समय तो खिलजी बैठ गया था आके, तो इसने बिहार पे ध्यान दिया और तब तक यहां कोई दिक्कतें नहीं हुई। जैसे ही बख्तियार खिलजी की मृत्यु हुई तो उसके पश्चात उत्तर भारत में कुतुबुद्दीन ऐबक उधर शासक बन चुका है। ऐबक ने बिहार पे ध्यान नहीं दिया और उसका लाभ उठाकर यहां पर जो स्थानीय सामंत थे उन्होंने स्वतंत्र होने की कोशिश करना शुरू कर दिया। दोस्तों ये होता ही है, जब भी आपकी लगाम छूटेगी, जब भी आप किसी चीज को ढीला छोड़ेंगे, स्वतंत्र छोड़ेंगे, तो वो छटपटाने लगेगा और अधिक स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए। मेरा कहने का तात्पर्य इसी संदर्भ में है, बस आप अब ये मत सोचिएगा कि जो है कहीं और जो है आप लगाम को कसना शुरू कर दें कि स्वतंत्रता दी तो कहीं ऐसा ना हो कि कहीं और चला जाए व्यक्ति। तो सिर्फ यहाँ के संदर्भ में समझिएगा, कई बार लोग कुछ ज्यादा समझ जाते हैं ना।
चलिए तो ध्यान रखेंगे, मैं सामंत क्योंकि बहुत अधिक धनिक होते थे, इनके पास भी पैसा होता था, इनके पास भी काफी जो है व्यवस्थाएं होती थी, तो ये स्वतंत्र होने की कोशिश करते थे। जैसे हम देख भी चुके हैं, नान्यदेव ऐसा कर चुके हैं, सेन डायनेस्टी ऐसे एक बन चुकी है पहले भी। तो ममलूक वंश 1206 1290 तक इसने शासन किया है। और ऐबक के पश्चात जब ऐबक ने ध्यान नहीं दिया तो सामंतों ने शुरू कर दिया स्वतंत्र होने का प्रयास करना, और फिर इल्तुतमिश शासक बना 1210 से 1236 का इसका समय। और इल्तुतमिश ने बिहार पर आक्रमण कर दिया 1225 में एक बार फिर से। तो ध्यान रखेंगे, आपसे एक क्वेश्चन बनता है, बख्तियार खिलजी के अतिरिक्त भी किसी ने शासक ने, जो दिल्ली का शासक है, बिहार पे आक्रमण कर रहा है, तो वो इल्तुतमिश है दोस्तों। और उसने न केवल आक्रमण किया अपितु जो बिहार शरीफ और बाढ़ वाला क्षेत्र था उस पर अधिकार भी कर लिया। और यहां पर एक तेलियागढ़ी के समीप था हिसामुद्दीन इवाज, उस व्यक्ति ने भी इल्तुतमिश की अधीनता स्वीकार कर ली। इल्तुतमिश ने बिहार में दिल्ली के प्रतिनिधि के रूप में मलिक अलाउद्दीन जानी को नियुक्त किया था, और ये यहां से इंपॉर्टेंट है। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि इल्तुतमिश ने अपने प्रतिनिधि के प्रतिनिधि के रूप में किसकी नियुक्ति की थी, तो मलिक जानी इसको कहा जाता है, या मलिक अलाउद्दीन जानी दिख जाए तो कंफ्यूज मत होइएगा, वैसे मलिक जानी ज्यादा पूछा जाता है। तो मलिक जाऊं जा, जो है जानी किसका प्रतिनिधि है, तो ये है इल्तुतमिश का। मलिक जानी को फिर अपदस्थ कर दिया, इसके पद से हटा दिया हिसामुद्दीन ने, और उसने फिर बिहार को अपने अधीन कर लिया। यानी हिसामुद्दीन वो व्यक्ति है, वो सामंत है जो इल्तुतमिश की जो पकड़ है उसको कमजोर करता है, उसके प्रतिनिधि अलाउद्दीन जानी को हराता है, लेकिन ज्यादा लंबे समय ये भी प्रक्रिया चल नहीं पाती। इल्तुतमिश का पुत्र नसरुद्दीन महसूद वो 1226 में फिर से पराजित कर देता है हिसामुद्दीन को, और फिर से इल्तुतमिश के बेटे के जो है अंतर्गत ये क्षेत्र आ जाता है। तो वो बिहार शरीफ और बाढ़ का क्षेत्र है। और ये कुछ छोटी मोटी डायनेस्टी थी जहां से क्वेश्चन बनता था बिहार में, और हम ही ने इसी के साथ जो ancient history के नाम पे बिहार में जो सिलेबस है उसको हमने कवर कर लिया है। मिडवल history यहां से शुरुआत होती है, जो बख्तियार खिलजी हम यहां पढ़ रहे हैं वहां भी पढ़ते हैं एक अलग चैप्टर के रूप में। लेकिन चूंकि आप लोगों की डिमांड है कि मॉडर्न history को शुरू करा जाए और मिडवल को विश्राम दिया जाए कुछ समय के लिए, तो ठीक है, हम मॉडर्न history को इसके आगे शुरू करेंगे।
कल से जो हमारी क्लास होंगी वो आधुनिक बिहार के इतिहास को लेकर होंगी। मुझे उम्मीद है वो क्लास आपके जीवन में क्रमिक परिवर्तन लेके आएंगी, आपको लाभ पहुंचाएंगी और जिस तरीके से आपकी हमसे उम्मीदें जुड़ी हैं हम उसको पूरा करते रहेंगे। मैं आपसे उम्मीद करता हूं सहयोग की, तो आप हमें सहयोग करते रहेंगे। ये जो शेयर, लाइक और सब्सक्राइब की जो परंपरा है ये चलती रहनी चाहिए, मुझे ऐसी उम्मीद है, है ना। यूट्यूबर्स आएंगे जाएंगे, क्लासेस आएंगी जाएंगी, लेकिन ये शेयर और लाइक की परंपरा चलती रहनी चाहिए दोस्तों। ये परिवार बढ़ते रहना चाहिए, है ना। तो परिवार को बढ़ाइए, शेयर लाइक करते रहिए। पसंद आए तो कमेंट करके बताइए कैसी लग रही हैं आपको क्लासेस, क्या और बेहतर हो सकता है वो भी आप हमें बता सकते हैं। आज सजेशंस आर ऑलवेज वेलकम। पढ़िए, स्वस्थ रहिए, अच्छे से एग्जाम दीजिए। All the best for your exam, have a great day ahead. जय हिंद।